हेलो एवरीवन, राधे राधे जी। मेरे चैनल Vegfoodlover में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ white sauce pasta की रेसिपी, जो कि बच्चों की तो बहुत ही फेवरेट होती है। इसे खाकर बड़ों की भी बहुत ही फेवरेट हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी लगता है white sauce pasta. बहुत ही आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं, एकदम बाजार जैसा। बहुत ही आसान है। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने लिया है Penne Pasta, यानी Penne Pasta लिया है। आप चाहे तो कोई भी शेप का पास्ता ले सकते हैं, मिनी पास्ता भी ले सकते हैं। ये मैंने ले लिया एक, यानी वन बाउल, यानी एक कटोरी मैंने ले लिया। आप घर पर कोई भी कप या कटोरी से नाप कर ले सकते हैं। ये मैंने ले लिया एक कटोरी। अब इसे हम करेंगे पहले बॉईल। पहले हम कोई भी एक पैन या कोई भी बर्तन ले लेंगे, उसमें डालेंगे, यानी हमें एक कटोरी पास्ता लिया है तो एक तीन कटोरी हम पानी डाल देंगे, यानी तीन बाउल पानी डाल देंगे। इसको अच्छे से पहले गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक डालने से इसका फीकापन दूर हो जाएगा। फिर इसमें डालेंगे आधा चम्मच Oil. कोई भी Oil आप कुकिंग Oil डाल सकते हैं इसमें। Oil डालने से होगा ये कि जो हमने पास्ता बॉईल किए करेंगे वो अलग-अलग यानी खिला खिला बनेगा, चिपकेगा नहीं एक दूसरे के साथ। फिर इसमें हम डाल देंगे पास्ता। पानी गर्म होने के बाद ही पास्ता डालना है, ठंडे पानी में डालेंगे तो वो चिपक जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा बॉईल आने तक इसे पकाएंगे। बॉईल आने के बाद इसे हम स्लो गैस करके थोड़ा सा ढक करके पकाएंगे पाँच मिनट के लिए, यानी पूरा नहीं ढकेंगे। अगर पूरा ढक देंगे तो इसका पानी निकल जाएगा। पाँच मिनट के बाद देखेंगे कि पास्ता अच्छे से मिक्स करेंगे कि पास्ता पका है या नहीं। देखेंगे पहले से ये फूल चुका है अच्छे से, देखने में ही पता चल रहा होगा कि ये अच्छे से पक गया है। फिर भी मैं आपको चख करके तोड़ के दिखाऊंगी कि कैसे आपको पता लगेगा कि ये पास्ता पक चुका है। ये देखेंगे आप इसे दबाएंगे तो ये टूट जाएगा, यानी पास्ता अच्छे से पक चुका है। अब इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे। अब लेंगे हम कोई भी एक बाउल, मिक्सिंग बाउल ले लेंगे, उसमें जाली या कोई भी आप ले सकते हैं। अब इसे हम छान लेंगे, तुरंत ही छान लेंगे, इसे रखना नहीं है पानी में। अगर आप रख देंगे तो ये ज़्यादा गल जाएगा, यानी ज़्यादा पक जाएगा तो टूट जाएगा, फिर टूट जाएगा तो देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा। इसके, इसके ऊपर डाल देंगे हम नॉर्मल पानी ताकि ये ठंडा हो जाए और ना पके। देखिए पानी डालने के बाद इसे हम ढक देंगे ऐसे ही छानने के लिए। फिर हम लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे दो चम्मच Oil डालेंगे। जो हमारी वेजिस है उसको थोड़ा सा हम सोटे कर लेंगे, यानी थोड़ी देर पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। Oil को गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे लहसुन, जिसे कि मैंने काट लिया है। सात से आठ, आठ कली मैंने लहसुन की ली थी। इसे थोड़ी देर के लिए भूनेंगे लहसुन को। लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है भूनने से।
और इसकी महक भी बहुत ही अच्छी आती है। तो इसके बाद हम डालेंगे प्याज। एक मैंने नॉर्मल साइज़ का प्याज लिया था, जैसे कि मैंने ना तो ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा बारीक मीडियम साइज़ का कट कर लिया है। इसे भी थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। आप अपने मनपसंद की कोई भी वेजेस ले सकते हैं। अच्छे से पकाएंगे या अच्छे से थोड़ी देर मिक्स करेंगे। ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे इसे, थोड़ा सा ही पकाएंगे। फिर लेंगे हम गाजर। एक छोटी गाजर ली थी, इसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में इसे काट लिया है। इसे भी डाल देंगे, इसे भी थोड़ा सा पकाएंगे। थोड़ी देर इसे पकाने के बाद हल्का सा फिर इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च, यानी ग्रीन शिमला मिर्च ली है। आप चाहे तो कोई भी शिमला मिर्च ले सकते हैं। एक शिमला मिर्च ली थी, इसे भी मैंने काट लिया है छोटे छोटे टुकड़ों में। इसे भी थोड़ी देर पकाएंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे Boiled Sweet Corn. दो चम्मच लिए मैंने स्वीट कॉर्न के, वो डाल देंगे। स्वीट कॉर्न से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डालते हैं, सिर्फ हम बस डालेंगे इसमें नमक, वो भी आधा चम्मच नमक डालेंगे। और डालेंगे काली मिर्च, आधा चम्मच ही काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम एक मिनट के लिए पकाएंगे, एक या दो मिनट के लिए पकाएंगे। ज़्यादा सब्जी को नहीं पकाना है, बिल्कुल हल्का हल्का सा ही पकाना है। ढककर स्लो गैस कर देंगे और दो मिनट के लिए इसे पका लेंगे। दो मिनट के बाद देखेंगे जो हमारी सब्जियां हैं, देखिए थोड़ी सी पक चुकी हैं, यानी कच्ची नहीं है, थोड़ी सी पक चुकी है। अब इसे कर देंगे गैस को बंद। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, अब बनाएंगे हम सॉस। इसके लिए लेंगे हम Butter, तीन चम्मच ही लेंगे हम Butter. आप चाहे तो Oil भी ले सकते हैं, पर Butter में बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। Butter को कर लेंगे गर्म अच्छे से, यानी मेल्ट होने तक इसे गर्म करेंगे। अच्छे से जब मेल्ट हो जाएगा फिर इसमें हम डालेंगे मैदा। तीन ही चम्मच लिए थे हमने Butter और तीन ही चम्मच लिए हमने मैदा। इसको डाल देंगे और गैस को बिल्कुल स्लो कर लेंगे, यानी जल ना जाए। इसको अच्छे से चलाते जाएंगे। इसको हल्का सुनहरा होने तक पकाना है, यानी हल्का हल्का बादामी सा कलर हो जाए तो इसको पकाना है तब तक। अगर आप उतना नहीं पकाएंगे तो ये कच्चा रह जाएगा, कच्चे का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अच्छे से चलाते जाए। देखिए हल्का हल्का ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे, गैस को अभी बंद कर दीजिए और थोड़ा थोड़ा कर कर इसमें दूध डालेंगे और विस्कर की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर दे जाएंगे, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा फिर मिक्स करना। थोड़ा सा दूध डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे विस्कर से, फिर थोड़ा सा दूध डालेंगे अच्छे से, फिर विस्कर से मिक्स करेंगे। ऐसे करने से कोई भी लम्स नहीं रहेंगे और अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा।
देखिए थोड़ा थोड़ा दूध डालकर अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। पहले से बहुत ही लम्स कम हो चुके हैं। अब सारा दूध धीरे धीरे करके हम इसमें डाल देंगे। गैस को हमने बंद ही कर रखा है। मिक्स करने के बाद ही हम इस गैस को ऑन करेंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो बचा हुआ दूध है हमने सारा डाल देंगे इसमें। अच्छे से मिक्स करना है, कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए, एक स्मूथ सा बन जाना चाहिए ये। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम कर देंगे गैस को ऑन और अच्छे से इसको चलाते जाएँगे, यानी अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे नमक, आधा चम्मच हम डालेंगे नमक और आधा चम्मच ही डालेंगे इसमें काली मिर्च। नमक ज़्यादा ना डालें क्योंकि हमने पहले भी डाला था और काली मिर्च इसलिए हम डाल रहे हैं, पहले भी हमने डाली थी। इसमें हम डाल देंगे ओरिगैनो, फिर डाल देंगे चिल्ली फ्लेक्स और अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे पका लेंगे सॉस को। सॉस एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होएगी। ये देखिए थोड़ी देर के बाद पकाएंगे तो मैं आपको बताऊंगी सॉस बनी है या नहीं, आपको कैसे पता चलेगा। ये देखिए स्पून या चम्मच लेंगे, इसको मार कर देखेंगे, देखिए इस पर लग गया है ना सारा, यानी टप टप नहीं कर रहा, यानी इस पर लग गया है, तो यानी सॉस बन करके तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे चीज़। चीज़ क्यूब लेंगे दो, इसे डाल देंगे। आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं। इससे काफ़ी चीज़ी चीज़ी पास्ता बनेगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। सारी चीज़ें मैं इसमें डाल दूँगी। डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। चीज़ अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे जो वेजिटेबल्स हैं हमने पका करके रखी थी वो डाल देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे पास्ता, फिर इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखेंगे सॉस, आप देख सकते हैं कि सॉस कितनी परफेक्ट तरीके से बनी है, ना तो ज़्यादा है ना ही कम है। ये देखेंगे पास्ता बनकर है तैयार। अभी थोड़ी देर के लिए हम इसे एक मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि जो सॉस है वो अच्छे से पास्ते में मिक्स हो जाए और वेजिटेबल मिक्स हो जाए। अब पास्ता बन करके तैयार है। अब हम इसे करेंगे सर्व। ये आप भी रेसिपी ट्राई कर कर देखिए, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे जी, thanks for watching.